दोस्तों, सड़क के बीच में पेड़ पौधे क्यों लगाए जाते हैं? विराट कोहली की सालाना कमाई कितनी है? कौन सी मछली सबसे ज़्यादा बदसूरत होती है? चलिए दोस्तों, इन सभी सवालों के जवाब जानते हैं इस वीडियो में। फैक्ट नंबर 3, दोस्तों कौन सी मछली दुनिया की सबसे ज़्यादा बदसूरत मछली है? दोस्तों, समुद्र की गहराइयों में पाई जाने वाली ब्लोब फिश को दुनिया का सबसे बदसूरत जीव चुना गया है। ब्लोब फिश दक्षिण पूर्वी ऑस्ट्रेलिया और तस्मानिया के समुद्री तट के पास 600 से 1200 मीटर की गहराइयों पर रहती है। इस जगह पर वातावरण का दबाव समुद्र तल से कई दर्जन गुना ज़्यादा होता है। फैक्ट नंबर 2, दोस्तों दुनिया के सबसे अमीर क्रिकेटर की बात करें तो सबसे पहले विराट कोहली का नाम आता है। दोस्तों, विराट कोहली की नेटवर्थ हाल ही में 1000 करोड़ रुपए क्रॉस कर चुकी है। विराट कोहली बीसीसीआई कॉन्ट्रैक्ट के A+ list में है और 7 करोड़ रुपए सालाना पाते हैं। इसके मुताबिक विराट कोहली एक इंस्टाग्राम पोस्ट से $13,84,000 यानी करीब 11.45 करोड़ रुपए यानी करीब 11.5 करोड़ की कमाई करते हैं और उनको एक टेस्ट मैच की फीस 15 लाख रुपए और एक वनडे इंटरनेशनल की फीस 6 लाख रुपए और एक T20 international match के लिए 3 लाख रुपए उनको मिलते हैं। वह T20 league यानी IPL से सालाना 15 करोड़ रुपए की कमाई करते हैं। इसके अलावा भी विराट कोहली के और भी इनकम के स्रोत हैं। फैक्ट नंबर 1, दोस्तों अब बात करते हैं कि सड़क के बीच में पेड़ पौधे क्यों लगाए जाते हैं। दरअसल दोस्तों, बहुत सारे लोग सोचते होंगे कि यह पेड़ और झाड़ियाँ सड़कों को सुंदर दिखाने के लिए लगाए जाते हैं, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है दोस्तों। दरअसल दोस्तों, इस पेड़ और झाड़ियों को Divaidar पर इसलिए लगाया जाता है ताकि रात के समय एक ओर से आने वाले वाहनों की लाइट की रोशनी दूसरी ओर से आने वाले वाहनों पर ना पड़े और किसी भी प्रकार के वाहन चालकों को कोई भी समस्या ना हो। कई बार इन पेड़ों और झाड़ियों के ना होने की वजह से बहुत ही खतरनाक सड़क हादसा हो जाता है और इसी को देखते हुए यह पेड़ और झाड़ियाँ सड़कों के बीच में लगाए जाते हैं।
लेकिन दोस्तों, क्या आपको पता है कि डायनासोर धरती पर से क्यों खत्म हो गए? दोस्तों, अगर आप लोग इस सवाल का जवाब जानना चाहते हैं तो आप यहाँ पर क्लिक करके देख सकते हैं।